कई विवादों के बावजूद मेकर्स ने बहत्तर हूरें की रिलीज डेट नहीं टाली। पिक्चर सिनेमाघरों में उसी दिन रिलीज हुई जिस दिन उसका रिलीज होना तय किया गया था। पर अफसोस फिल्म का फर्स्ट डे काफी निराशाजनक रहा है। तमाम तरह की कंट्रोवर्सी से गुजर चुकी फिल्म बहत्तर हूरें सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। इस फ्राइडे फिल्म ने बड़े पर्दे पर दस्तक दी। फिल्म रिलीज के बाद इसका फर्स्ट डे बॉक्स ऑफिस भी सामने आ चुका है। जानते हैं कि अशोक पंडित की फिल्म ने पहले दिन कितने करोड़ की कमाई की है। क्या है फिल्म की कहानी? संजय पूरन सिंह की यह फिल्म आतंकवाद पर एक अलग नजरिया पेश करती है। ये कहानी दो ऐसे आतंकवादियों की है जिन्होंने मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया में होने वाले बम धमाके को अंजाम दिया है। इन्हें मरने की जल्दी है क्योंकि इनसे उनके आतंकी आकाओं ने कहा है कि शहादत देने वालों का जन्नत में बैठी बहत्तर हूरें स्वागत करती हैं। कहानी का ताना बाना उनके मरने के बाद का बुना गया है। बहत्तर हूरें फर्स्ट डे। कई विवादों के बावजूद मेकर्स ने बहत्तर हूरें की रिलीज डेट नहीं टाली। पिक्चर सिनेमाघरों में उसी दिन रिलीज हुई जिस दिन उसका रिलीज हुई जिस दिन उसका रिलीज होना तय किया गया था। पर अफसोस फिल्म का फर्स्ट डे काफी बुरा रहा है। फिल्म की कमाई के पहले दिन के शुरुआती आंकड़े सामने आ चुके हैं जो कि चौंकाने वाले हैं। फिल्म पहले दिन एक करोड़ रुपए की कमाई भी नहीं कर पाई है। रिपोर्ट के मुताबिक बहत्तर हूरें फर्स्ट डे महज 35 लाख का कारोबार किया है। हालांकि वास्तविक आंकड़े अभी आने बाकी हैं। पहले दिन की निराशाजनक कमाई के बाद अब इससे वीकेंड पर बेहतर कलेक्शन की उम्मीद की जा सकती है।